पंचायत आज तक में अब लखनव में इस बात की चर्चा होगी कि अब की बार किसकी सरकार क्योंकि अब ये लगभग तै दिख रहा है कि दोनों तरफ से मोर्चा संभाले हुए ये जंग एक तरफ समाजवादी पार्टी और उन छोटे दलों के साथ उनका गड़बंदन है तो दूसी तरफ बीजेपी और उसके कुछ दल जो साथ है तो कुल मिलाकर जब हम इस तरह की जंग देखते हैं तो किसकी इस बार बनेगी सरकार इसी पर करेंगे चर्चा क्योंकि एक 300 सीट वो बीजेपी के लिए छोड़ रहे हैं तो परिचे खास मैमानों से सतीश तुवेदी जी जो कि क्याबिनेट मंत्री है उत्तर प्रदेश में तालियों के साथ स्वागत कीजिए नरेश उत्तम पटेल साहब जो की अध्यक्ष है समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश के साथ उनका अभिनन्दन कीजिए सतीश जी अपकी बार किसकी सरकार आपके दावों को जरा सुन लेते हैं ऐसा क्या आपने जादू की छड़ी जलाई है, कि आपको इतना भरोसा है कि आपकी वापसी होगी? अंजना जी अपकी बार नहीं, फिर एक बार बीजेपी सरकार, फिर एक बार योगी सरकार, और ये हम नहीं कह रहे हैं, ये पूरे उत्तर प्रदेश की जनता बोल रही है, इस बार के चुनाओं में ये बिसे है नहीं कि सरकार किसकी होगी? जनता मन बना कर बैठी है कि सरकार तो बीजेपी की होगी? रही बात सीटों की, इतना जरूर हम विस्वास के साथ कहते हैं कि निश्चित रूप से हम 300 पार होंगे, अब हम चुकी कालपनिक बाते नहीं कर रहे हैं, इसलिए 400 की बात नहीं कर रहे हैं, जिसको पता होता है कि नहीं आना है सत्ता में, वो 400 क्या, 403, 420, 425 की भी बात कर सकता है, हमको ये विश्वास है कि पिछली बार हमारे सहयोगी दलों के साथ, हमारी सीटें 325 थी, बीजेपी की अपनी 312 थी, हम पूरे भरोसे के साथ चल रहे हैं, कि हम पिछले बार से आगे बढ़ेंगे, जादू की छड़ी की बात हम कर ही नहीं रहे हैं, हम तो 2017 में जब सरकार में आये थे, और आपको याद होगा, बीजेपी ने नारा दिया था, ना गुंडागर्दी, ना बरष्टाचार, अपकी बार बीजेपी सरकार, तो केवल वही नहीं किया, उत्तर प्रदेश की जनता को, प्रदेश बनाने के लिए जो जरूरी बातें थी, चाहिए वो सड़कों का मामला हो, बिजली का हो, कानून विवस्ता का हो, सिक्षा का हो, स्वास्त का हो, रोजगार का हो, पेजल का हो, गरीब लोगों के उत्थान का भिसे हो, लड़कियों के विकास के बारे में हो, महिल और इसी वज़े से लोग अब ये शांती पसंद और विकास बिजली शिक्षा स्कूल सब की वो बात कर रहे हैं कैसे आपकी वापसी होगी पंजना जी पंचायत आज तक में आपने मुझे आमत्रित किया मैं आपका और चैनल का धन्यवाद देता हूं जहां तक भरस्टाचार और गुंडा राज की बात है भारती जनता पाटी ने 2017 में बहुत बढ़ चल का नारा लगाया कि उत्तर प्रदेश में भरस्टाचार और गुंडा गर्दी समात्रों लेकिन पांच वरस के अंदर भारती जनता पाटी ने पूरे प्रदेश को तहस्मे जिस तरीके से जनता से वादे किये उन वादों पर खरी भारती जनता पाटी नहीं उतरी शिरिफ जुमले बाजी और धोके बाजी करके जनता को गुमरा किया और इसलिए आज पांच बरस होने जा रहा है भारती जनता पाटी से जनता का विश्वास उठ चुका है और मानि आखिलेश यादो जी की सभाओं में या उनकी यात्राओं में जिस तरीके का जनसहलाब उमन रहा है यह साब दिखाई देता है कि आने वाले 2022 में मानी अखिलेश यादो ही उत्तर प्रदेश के मुख्धमंत्री बनेगे चार सो मिल जाएगा आपको चार सो उत्तर प्रदेश में में राजनीती में पिछले चालीस वरस से लगातार कभी कोई दुबारा नहीं बना और यह इस बार भी 2022 में भारती जनता पार्टी जनता में फलाप हो चुकिया और समाजबादी पार्टी आप लोग यह कह रहे हैं सम अनसृति उस आधार पर भरोसा है कि कोई दुबारा नहीं बना इसलिए हम बनेंगे बहुत सारे मिधक भारते जनता पार्टी ने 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 मैं बिखले युट्रे जानठी शुद्ध के मिधक टोड़े हैं जब 2014 में भारते जनता पार्टी केंदर में सरकार आई, तो जिस तरह से केंदर की सरकार ने काम किया, जो काम पिछले सतर सालों में हो जाने चाहिए थी, सतर साल बाद गरीब को आवास उपलब्द कराना, हर गरीब महिला को सोचाले उपलब्द कराना, हर गरीब महिला को निसुल गैस कनेक्सन उपल में सरकार आई और मोदी योगी की ये डबल इंजन की सरकार जब चली तो जिस तरह से उत्तर प्रदेश में काम हुआ है वो सारे मिथक तूटेंगे लो कहते तो इनके मुख्यमंत्री नोडा नहीं जाते थे डर के मारे किसा आप नोडा जाने वाला तो मुख्यमंत्री नहीरा पर था आज दूसरे स्थान पर है LEघ की दचाई बड़ी अर्तववस्ता थे नंबर एक पर है चाहे करिसी की बात करें चाहे उबागा क्षेक्ड के अदार पर चुनाओं में जा रहे हो जो ब किया विकास का काम जितना मानी अखिलेश आदोजी ने किया इसलिए पाँच वरस में जनता मानी अखिलेश आदोजी को याद कर रही है उन्होंने सड़क, स्कूल, अस्पताल, सिक्छा, लैपटाब, जो भी किया वो इस प्रदेश के विकास के लिए किया और इसलिए अखिले शादोजी पर लगातर जन्विश्वास बढ़ता जा रहा है और भारती जन्ता पार्टी से जन्विश्वास एक्दम समाथ हो चुका है जहां तक देश की बात है 2014 में भारती जन्ता पार्टी ने वादा किया था कि 90 दिन के अंदर महगाई खतम कर देंगे आज महगाई कहां चली गई आठ वरस के अंदर भारती जन्ता पार्टी ने महगाई आसमन पढला दिया आप 90 दिन के अंदर महगाई खतम करने की बात करते थे आपने 2 करोल लोगों को प्रतिवर्स रोजगार देने का वादा किया था आप उत्तरप देश में आप बता रहे हैं कि हमने 4 लाग लोगों को रोजगार दिया इस तरीके के विग्यापनार है आप अगर 2 करोल के इसाब से देखो भारत का सबसे बड़ा राज उत्तरप देश है यहाँ पर तो करोलों में रोजगार होना चाहिए आप 5 लाग रोजगार जो संभिदा कर्मी है मनरेगा मजदूर है उनको आप गिना करके साड़े 4 लाग लोगों को रोजगार देने की बात करते है उत्तरप देश में जितनी भी भरतिया निकली है वो भरतिया पूरी तरीके से द्वस्त हो गई है कहीं पेपल लीक हो गया कहीं परिक्षा में हर तरीके के परिशानी आ गई और पूरे प्रदेश में पांच वरस तक भारती जनता पाटी ने कोई भरती नहीं किया है इसलिए नौजवान पूरी तरीके से भारती जनता पाटी से ब्याद नाराज है और नाराजगी का ही करण है कि आज भार्टी जनता पाटी को सो प्रस्ट जनता उत्तर प्रदेश से नकार चुकी है 2022 में मानि अखिलेश आदोजी की तरब विश्वाज बढ़ता जा रहा है लाल टोपी पहन के आए है जी इस पर भी अलग राजनीती हुई थी लाल टोपी करांटी का परतीख है लाल टोपी नहीं देश की आजादी में सबसे बड़ा काम किया है देश की आजादी दिलाने वाले समाजवादियों का सबसे बड़ा युगान है आप इसको रेड अलर्ट क्यों बोल रहे थे प्रधान मंत्री जी ने कहा था ना जी हम लोगों को तो सोभाग्य नहीं मिला आजादी के आंदोलन में सामिल होने का लेकिन बच्पन से पढ़ा जरूर है इतियास में के सरिया रंग की भूमिका मुहें रंग दे के सरिया ये तो तो रंग से प्रिट थपाली जी ना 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 मैं बिल्कुल मेरी बात सुनिये के सरिया रंग की भूमिका तो आजादी के लड़ाई में सुनी थी लाल टोपी की चर्चा कहीं नहीं हुई ये समाजबादी पार्टी एक नया एक परतिमान गड़ रही है सवाल इसका नहीं है लाल टोपी कम्मिनिष्टों की पहचान रही है और कम्मिनिष्ट जहां भी रहे हैं दुनिया में उन्होंने हमेशा सांती पैदा की है अबिवस्था पैदा की है अराजक्ता पैदा की है भारत ने कम्मिनिजम को नकार दिया है और रही बात अभी अधिक जी कह रहे थे रो बेरोजगारी कैसे खत्म हो सकती है लेकिन जो मैं बात के रहा था पांच लाख लोगों को तो प्रत्यक्च रूप से सरकारी इस्थाई नोकरी मिली है अंठावन हजार चैसो पंचायतों में एक एक पंचायत में आजादी के बाद पहली बार चार चार नोकरियां मिली हैं आजाला, बैंकिंग सुविधाओं के लिए बुझू गों को महिलाओं को बैंक तक ना जाना पड़े, उसके लिए हर पंचायत में एक बिसी सकी हो और पंचायत में ही सारे प्रमार पत्र उपलब दो जाए गाउं को उसके लिए एक पंचायत करोड किया 20 लाक करोड का मंत्री जी तो बहुत शारे ये सब रोजगार हैं रोजगार तो करोड़ों को मिला अब की बारी बाके बिहारी क्यों करना पड़ा अगर इतना काम किया ही था तो नहीं नहीं देखे हम दोनों साथ ले चलते हैं हम इस देश की परंपरा संस्कृती अध्या bathroom गौरो भारत की कलपना कोई राम और कृष्पम और स्वु के बिना कैसे कर सकता है कोई कर सकता हो तो वह बताए तो हम तो उस परंपरा के वाहत हैं जो हमेएशा भारतियता की बात करते रहें राम की श्यू की की बात करता था कोई वहां श्पाइल बनाने की बात करता था yet उनको काल पनी कहता था वह कहता था न राम हुए न राम से तु हुआ ऊज तो देखे उत्तर बदेश करशी परधान परदेश इस परदेश में करशी सबसे बड़ा हमारा बुक्ष बेवसाय है और उत्तर बदेश में किसानों की बधाली भारती जनता पाटी ने बहुत बड़ा दी भारती जनता पाटी के जमाने में हमारे परदेश के किसान बहुत बरब करेंगे लेकिन भारत सरकार को साथ बरस के उपर हो गया उसकी माली हालत खराब होती जा रही है उनसे जूट बोला सिर्फ जुमलेवाजी के आज इसे लिए पूरे देश में एक से किसान अगर उनसे नाराज भी थे तो किसानों ने अपना अंदोलन करके उनकी नाक में दम किया न आप लोगों ने थोड़ी की पाटी है, मजदूरों की पाटी है, गरीबों की पार्टी है, और सुरू से समाजवादी पाटी ने करशी को विशेश दर्जा दिया है और करशी में सुधार के जितने भी काम को हो सकते हैं समाजवादी पाटी के जमान समाजवादी पाटी ने दिल्ली में जो किसान बैठे थे उनके पक्ष में पूरे प्रदेश के सभी गभव में किसान यहात्राई निकालना, अंडोलन करना, रावए किसान अपके मादन वाहत्ति पहुचाना, पूरे परोई प्रदेश में अखिलिय शादोजी की निरदेश पर पूरे प्रदेश के किसानों के साथ समाजवादी पार्टी कहट हुए और इनको तीन काला कानून जो बिना चर्चा के पास करा रहे थे, उनको वापस लेना पड़ा, लेकिन किसानों का उससे बला नहीं हुआ, किसान तो यह चाहता है कि हमारी फसलों के मूल जो भारस सरकार तेह करती है, हमको नियूनतम समर्थन मूल देती है, कम से कुम, हमको समर किसानों का माल, सारे किसानों की उपज, MSP की गारंटी के उसकी कानून बनना चाहिए, और MSP की गारंटी देना चाहिए, तभी इस प्रदेश के किसानों का कुछ भला हो सकता है, लेकिन बारती जनतापाटी उन बातों से मुकर कई, इसके लिए क्या काट है आपके पास, मं और क्या तीनों क्रिशी कानूनों की वापसी से एक सेकेंड मामला सुलच जाएगा क्योंकि अजय मिश्रा टेनी के स्तीफे पर भी कई जगों पर किसान सजठन अड़े हुए है अंजना जी किसानों से संबंधित बहुत सारे सब्द इस आंदोलन के बाद समाजबादी पारट कि मोधी सरकार ने पहली बार उसको लागू किया इसी सरकार ने पहली बार लागू किया कि जब MSP तै होगा तो जो किसानों का अंदोलन था समाजबादी पारटी का तो बिलकुल नहीं था बहुत रहा तो समय समय पर अधिलेश जी या देख जी ने ट्वीट कर दिया होगा वह किसी और बात को लेकर नहीं था केवल किरसी कानूनों के बिरेउध को लेकर था और मानिय परदान मंतरी जी बहुत इसपश्ट रूप से उस पर कह चुके हैं कि उन कानूनों के अच्छाई के बारे में हम कम्यूनिकेट नहीं कर सके किसानों को इसलिए वापस ले रहे ह नहीं तो आजादी के बाद पहली कोई ऐसी सरकार जिसने किसानों को किसी सेट साहुकार के आगे 1500 के लिए हाथ न पहलाना पड़े 6000 रुपे की सम्मान निदी अगर दिया तो भारते इंतर पार्टी की सरकार ने उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने किरसी उपकरनों पर 80 प्रतिसत तक का अनुदान दिया है आज ये MSP की बात करते हैं इनके समय में एक बी ने ने आपने बिजली की किमत भी घटा दी नहीं वह चुनावी मामला है सट नहीं आप 2017 से अब 2017 से लगातार किसानों के लिए काम कर रहे हैं और जब तक आचार संगिता लागू नहीं हो जब लागडाउन था तो धरती पुत्र लोग घरों में बैठ कर ट्वीट कर रहे हम भारते जन्ता पार्टी की सरकार और उसके कारिकरता मैदान पर थे किसानों ये MSP की बात करते हैं इनकी सरकार के समय में क्रेकेंदर तक खुलते नहीं थे और ये हमेशा मुद्दे को डाइवर्ट करते हैं कभी इनों ने किसानों के इनके समय में यूरिया नहीं मिलता था इनके समय में डीजल नहीं मिलता था इनके समय में क्रेकेंदर नहीं पिरिपे बाज ने रहे हैं, कानून अपना काम कर रहा हैं, आजाद acquire सारी इसा हो रहा है, कि जिस पालिटी के केंद्र में सरकार हो और जिस लड़के का पिता केंद्रे गिरह राजमंत्री हो, वो अगर अज है तो इससे नायाब उधारन कानून के सासन का और लोग तंतर का आ यहाइव पाइद दुनिया में लेकिन इसे क्या नै Wanna Kattaktha कहां यह पर नई ऐता है ने क्यों हार जाता है ंडा कोई हमारे देश में कहा गया है कि चाहे टरहा कें Evans आपको कोई दूसा थोड़ी कहता था सर्, खुदी प्रेस कांफरेंस करके कहते थे थे अगर मेरा बेटा दोशी पाया गया तो मैं इस्तिफा दे दूगा, ये किसी और ने थोड़ी बुलवाया था उनसे, वो उनका अपना वेक्तिगत बयान है, पर मैं टिपड़ी नहीं करन मंत्री हो, वो प्रथम दृष्टेया भी अगर कोई आरोप की गुंजाइज बनती थी, तो आज जेल में है, समाजबादी पारटी या कांग्रेस या बस्पा की सरकार में कोई ऐसा उदाहरन हो, एक भी उदाहरन अगर नरेश जी चर्चा कर दे तो मैं मान जाओ, नरेश ज परधान मंत्री से लेकर के मुख मंत्री तक लोगों ने इस्तिफा दिया है, उत्तर परदेश के अंदर जिस तरीके का किसानों के साथ या अन्याय हुआ है, भारती जंता पाठी सिर्फ धंकाने का काम गरती है, उन्हें अपमानित करती है, उन्हें फरजी मुकदम में, कोई सच का इना दिखाते हैं, तो उनको भी धंकी, आप विपक्ष को भी धंकी, विपक्ष को उपर मुकदमे, किसान अंदोलन पर मुकदमे, मज़़ों पर अंदोलन, वेरोजगारों के उपर, पूरी तरीके से उनके उपर मुकदमे लगाने का काम, भारती जंता पाठी कातार करती है, ये दमनात्मक कारभाही से कभी शासन नहीं चला है, इस देश के अंदर जितनी बड़ी बड़ी त्रियास्तें रही है, सारी के सारी लोगों को जाना पड़ा है, पांच वरस के अंदर उत्तर प्रदेश में, जिस तरीके का नंगानाज भारती जंता पाठी ने किया है, इसलिए भारती जंता पाठी से जंता का विश्वास लगाता है, आपने कोविड में अखिलेश यादव की खैर हाजरी पर कुछ नहीं बोला, आपने कोविड में अखिलेश यादव की गैर हाजरी पर कुछ नहीं बोला, जिस तरीके का काम समाजवादी पाठी के कारकरताओं ने मानी स्री अखिलेश यादव की गैर हाजरी पर आपने कुछ नहीं बोला कोविड में मानी अखिलेश यादव जी ने जिस तरीके से यहां परिशान लोगों की मदद मानी अखिलेश यादव जी इनके मैं उदाहर देना चाहता हूं जो हमारे प्रवाशी पर देश के दूसरे राज्यों से आ रहे थे ओव लोग तलबते हुए मर गए उनके परिवारों को अगर किसी ने कोई मदद किया तो उनका नाम स्री अखिलेश यादव है उन सारे परिवारों का अगर सुख डुख किसी ने पूछा है समाजवादी पाठी के तर चरता हू यही करण है कि अखिलेश यादव जी ने जितने भी कोबिट में पीडित लोग ते अपने कारकरताओं के मादम से पाठी के नेताओं के मादम से अपने कोश से भी पाठी के कोश से भी अखिलेश यादव जी ने उन लोगों की मदद किया और अखिलेश यादव जी ने बह तरफ लोगों कासा भरी निगासे देख भी रहे हैं अब की बार किसकी सरकार में अब जरा एक सेकंड सर इसका जवाब आप दे दीजेगा लेकिन अब जरा मैं खानून व्यवस्था पर बात करना चाहते हैं यह जो गोली मार देंगे और जो अपराध है उसको टॉलरेट नही किया जाएगा और यह जो एक हाड स्टांस है क्या योगी आदित्तेनाथ ये मानते हैं कि इसी के जरीए वो सब को दबा कर कंट्रोल में रख रहे हैं कानून व्यवस्था को लेकर आप लोग जो दावे कर रहे हैं उस पर मेरा सवाल है क्योंकि इसको लेकर मानवाधिकार व कैसे ठीक की जाए दोनों तरफ नहीं चलने देते हैं लोग जब बेटियों के साथ बलातकार होता था 2017 के पहले जब उनके साथ छडखानी होती थी जब वो कॉलेज गोइंग लड़कियों की बात चोड़ दीजिए स्कूल गोइंग लड़कियों का भी कई सारे सहरों में कई मुहलों के सड़कों से होकर के स्कूल जाना मुस्किल था तब लोग कहते तब लोग तरस्त थे इंसी और एक सरकार आई उसने लोगों को भरुशा दिया अज भी है आज भी आप बताये ना किसी कॉलेज के सामने अगर सोधे कड़े होते हों तो आप बताईए ना कहीं लड़कियों कोई सिकायत की हो आपके सामने कोई बिसय आया हो कि आज हम कॉलेज नहीं जा पाते यही उत्तर प्रदेश की योगी सरकार की हनक है कि आज लड़कियां रात को भी अपने अगर वो नाइट सिट में काम क करती हैं तो उनको कोई परिसानी नहीं होती आज बेटियों के बाप को मा कोई चिंता नहीं होती कि पांच बज गए बेटी और बहन वापस नहीं आई है तो लोटेगी कि नहीं लोटेगी यह सारी समस्यायत और और किन के साथ मुटिवेड किन का हुआ जिन्होंने पुलिस के इनकी पार्टियों के नेता हुआ करते थे, जो इनके सागिर्द हुआ करते थे, वह या तो जमानत रद्ध कराके जेलों में चले गए, नहीं तो विलचेर मंगाया, अच्छी बली सरीर होते हुए भी, विलचेर पर बेट कर गए, तो ये सब इकबाल होता है कानून का, इकब जी जो बात अभी कोरोना की हो रही थी, पहला संगठन दुनिया का, पहला राजनितिक दल था, जिसके राष्ट्रे अध्यक, जेपी नड्डा जी ने, ये कहा कि इस समय संगठन की सारी गत्विदियां स्थगित, सेवा ही संगठन है, भारते जनता पार्टी का कारिकरता, पूथ पर खड़ा होकर रासन की दुकानों पर निसुलक अनाज का बितरन करा रहा था, जब इनके नेता ट्विट ट्विट कर रहे थे, तो इतले भारते जनता पार्टी को आईना दिखाने लाइक समाजवादी पार्टी की बात कर रहे हैं, और समाजवादी पार्टी की लोग इस बात पर किसी की बात मानने को तयार नहीं थे और भार्टी जंता पार्टी के लोगों ने पूरे दो वरस के उपर आज हो रहा है करोना का जो समय हो रहा है कहा तो यह था कि 21 दिन के अंदर करोना को भगा देंगे बड़े-बड़े विग्यापन आते थे मोदी जी को नहीं दुनिया का महानायक बनाया था आज करोना की रफ्तार कहों बरती जा ओरता गई और करोना भार्ति जंता पार्टी की सरकार में लगातार भगभा नहीं जो चिकिस्सा भाचता हूँ पूरी तरके से निइस दुर्डशा का सिका रहे है कहीं ना उसीजन है न दfiction है नह आनून दोस्ता चलाना चाहते हैं और आप इस तरीके काम करते हैं अभी एक वीडियो आया था जो फर्क साफ है फर्क साफ का आपने देखा कि कौन से लोग है इस प्रदेश के अंदर मापिया और मापियाओं की सूची को समाजवादी पार्टी ने कहा कि जिलावाइज मापि आपको को शाइब करते हैं कि अंदर मान ब्रृद की विख्ष शेयर अदर मतंदी टेटाए हैं मांई अख्लेश यादो जी ने जो 21 वरस की उम्ब की बात थी उसको बहुत इस पर स्धूर मानि अख्लेश यादो जी ने इस बात को के पाटी के नेता की पाटी कविशार पार्टी मानि अखिले शांजवादी पार्टी और उन्हों ने बात कही है कि हमारा विक्टिकर विचार था लेकिन सभाजवादी पार्टी का जो दिरिश्ट कोन है वे इस साल की बढ़ देते हैं नहीं एक सुनिये तो आप सुनिये पूरा सवाल सुनियों समझे कि मैं कहा कंट्रोल रहेगी जल्दी शादी होनी चाहिए बच्चा पैदा करने की मशीन दूसी तरफ आप जिस छवी से आपका मुखाबला है उसमें वो कह रहे हैं कि हम लड़कियों के साथ हैं महिलाओं के साथ हैं प्रदान मंतरी बिलाल किले से भाशन देते हैं फिर आपको हात्र एक गुंडागर्दी जो आपकी पार्टी के जहंडे तले होता था उससे लोगों को डराया जाता है इससे कैसे मुकाबला करेंगे क्या स्ट्राटेजी है देखे हमारे नेता मानी अखिलेश यादोजी की सरकार्ती और उस सरकार में कानून का राज था लेकिन भारती जनता पार्टी ने शिर्फ गुम्रा करके इस प्रदेश में जुम्ले बाजी करके गुम्रा करके सरकार तो बनाती, लेकिन पांच वरस के अंदर उततर प्देश में अपरादों का गराब बढा है, मैं नहीं कहता, यह आकड़े कहते हैं के उततर पदेश में, चत्याra, डकाईती तो कैसे आप लोग अपकी बार पी शवास सब्ध जन विस्वास सब्ध परिसान कर रहा है जैक जी को अभी क्योंकि अभी अभी जो भारते जन्यता पारिटी की जन विस्वास यात्रा उत्तरप्रदेश में हुई है और उसमें जिस तरह से जनता का अपार समर्थन मिला है उस आज तो अपराधी सामानेवेक्ति की हत्या करने से डरता है अंजना जी और उत्तर प्रदेश को चार जिलों में बिजली आती थी इटावा कन्योज फरुकाबाद और आजम खाजी का रामपुर चार जिलों में बिजली आती थी सेस हम लोगों की जिलों में चार घंटे बिजली आती थी रात को 12 बजे और सुबा उठने से पहले चार बजे चली जाती थी आज उत्तर प्रदेश के 75 जिलों में बिजली आती है और 18 घंटे ग्रामरी चेतर से लेकर जिला मुक्याले पर 24 घंटे तक बिजली आती है आज किसी को अपराधियों का खौब उत्तर प्रदेश में किसी के मन में ने 4,67,000 करोड का यूपी इंवेस्टर्स मीट जब 2018 में योगी सरकार ने किया था तो तंज कसा था अकिलेस जी ने कि रहे हमने भी किया था लेकिन कोई उपी में आता नहीं है इसलिए नहीं आता था नेता जी उसमें उपी में क्योंकि यूपी में हपता वसूली होती थी उन में से तीन लाग करोड से अधिक का इंवेस्टमेंट उपी में हो चुका है आज उत्तर प्रदेश ऑदोगी चले जाएए निती आयोकिया किसी आयोकिया हर छेतर में आज उत्तर प्रदेश आगे बढ़ रहा है आज उत्तर प्रदेश देश के लिए रोल माडल बन रहा है और हम यूपी के विकास के आधार पर अपनी उपलबदियों के आधार पर अपनी काम के आधार पर अपनी कें जन्ता के बेच जाएंगे और जन्ता को लगेगा कि भाजपा ने विकास भी किया है, सम्मान भी बढ़ाया है, और बहु बेटियों की इजजद भी की है, गरीबों का जीवन इस्तर भी उपर उठाया है, इन सब चीजों को लेकर पतेल जी एक दूसी चीज जो यह लोग बार सामने रखते हैं, वो है, मोदी, योगी और डबल इंजिन, उससे कैसे भीड़ेंगे? एक युणी भी बार्तीजनता पाटी ने अकर बनाया हो, एक भी करकाना बनाया हो, तो पर आजना जी बुड़ बोलना, उम्रा करना, और अधी मानिय खिले स्यादों जी ने 300 उनिट बिजली फिरी किया, जब मानिय खिले स्यादों अको मुप्त भिली देने की बात की, ती पूरी तरीके से जनता को बता रहे हैं जनता जान भी रही है आप लोगों के माद्यम से हमारे मीडिया के भाईयों ने जो सचकाही न दिखाया उससे जनता को विश्वास बढ़ा है कि भारती जनता पाटी ने शुरूड बोला है जनता के साथ दोका किया है चलावा किया है और सिर्फ जुम्लेबाजी किया है और उत्तर प्रदेश को बरबाद कर दिया है हर तरीके से बरबाद किया है इसलिए आज उत्तर प्रदेश की जनता भारती जनता पार्टी के खिलाब सत प्रशब है और समाजवाजी पार्टी के पूरी तरीके से मन बना लिया और जनता जिस तरीके से हर गाउं में हर मुहले में भार्ची जनता पार्टी के खिलाफ है और यह जो आगामी चुना होने जा रहा है इसमें हमारे कारकरताओं के मादनें से और जनता के सायोग से ही उत्तरपदेश का 2022 का रिजल्ट आएगा और कर द Мल aşिंतर Scripture को पार्टी तो हमें संवालवाजी सर्कार मंत्री जे दस मं अच्छे बिजेपी साफ अखिलेश जी कह रहा है अखिलेश जी तो मैदान छोड़ चूए अन्जयन टिया देखे भारतिय आता पार्यटी तो हमेशा अप्राइज जी ने तो पहले ही सरेंडर कर दिया बारते जंता पारटी हमेशा सम्मेधानिक संस्थाओं का सम्मान करती रही है एक भी उदारन नहीं मिलेगा आपको चाहे नियाले हो चाहे चुनाव आयोग हो निर्वाचन आयोग ने जिस समय घोसना की कि जो परिस्थितियां है अभी मुझे हासी आ रही थी जब अद्दिक जी कह रहे थे कि भाजपा गिराज में करोना बढ़ रहा है पूरी दुनिया इस बात को मान रही है कि पूरी दुनि एक का निर्वाचन आयोग ने अगर कहा कि डिजी टल प्लेटपार्म का इस्तेमाल करेंगे तो जो लोग कहते थे बाबा को तो लेटाप चलाने नहीं आता जए बाबा तो नहीं डरे डिजीटल प्लेट फारम से बाबा ने तो उसका सुगत किया लेकिन जिनको बढ़ा ले स्थिटल प्लेट फारो ने अंध्यागे मंतरी जी कह रहे हैं कि अखिलेश जी ने मैदान छोड़ दिया चुट दिया मैं कह रहा हूं मैदान में स्रिफ अखिलेश जी आदो जी वज़ासे बहारती जनता पार्टी के पूरे देश के नेता परधान दिशाए जैसे जब मैं कह कि बिद्दुथ सविस्टेशन और पावर जनरेशन प्लांट में जैसे अंतर नहीं समझ पाती है यह से लगता है जैसे रियंद बांद और नरोरा के सब प्रोजेक्ट इनों नहीं बनाए थे आइसे देखे जब मैंने कहा कि अखिलेशने मैदान चोड़ दिया तो अध्यग कि साथ आए हुए सारे समर्थ तक तालीब जा रहे थे तो यह समझ नहीं पा रहें क्या करना है हम एकदम बिलकुल मैदान में जा रहे हैं लेकिन यह समझ नहीं पा रहें करेंगे क्या तमाम परिक्षार्तियों का दसमार्च को रिजल्ट आ जाएगा यूपी की जनता ही आ आप देखते रहें आज ता आप देखते पेखते बिल्भाइब कर दाया है प्रत को प्रत कर दो यह रहें आज मिना वेखते रहें झाल झाल